नमस्कार दोस्तों, स्वागत आपका एक बार फिर से नई वीडियो के Prediction के साथ। तो आज की जो हमारी वीडियो होने वाली है CSK वर्सेस मुंबई इंडियंस के बीच में जो आईपीएल का मैच खेले जाने वाला है उसके बारे में फुल डिटेल में एनालाइज करूंगा हर एक प्लेयर का अपडेट कि कौन से प्लेयर को आप अपनी ग्रैंड लीग टीम में कैप्टन रख सकते हो, कौन से प्लेयर को वॉइस कैप्टन रख सकते हो और कौन सा प्लेयर आज के मैच में आपके लिए ट्रम्प प्लेयर बनने वाला है और कौन सा प्लेयर आज के मैच में आप grand league small league team दोनों में आपको बेस्ट यहां पर करके देने वाला है। पूरा एनालाइज करेंगे वीडियो के अंदर, तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखना क्योंकि वीडियो के एंड में मैं आपको ऐसे ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशन भी बताऊंगा और ऐसी आपको ट्रिक बताऊंगा जो आज के मैच में आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहने वाली है। और आज के मैच में कौन कौन प्लेयर फ्लॉप होंगे वो भी आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके रखना ताकि कंटिन्यू अपडेट आपको इस चैनल से प्रोवाइड होती रहे। फाइनल टीम आपको telegram channel पे मिल जाएगी, नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने telegram channel का लिंक दे रखा है, फटाफट से telegram channel जरूर ज्वाइन करें। तो आज का जो हमारा मैच होगा CSK वर्सेस मुंबई इंडियंस के बीच में, तो क्या इस मैच की पिच रिपोर्ट रहने वाली है और ये मैच कहाँ पे खेले जाने वाला है, वहाँ पर जो पिच रिपोर्ट है वो बैटिंग ऑर्डर को अच्छा यहाँ पर परफॉर्मेंस करती है या स्पिनर को अच्छी खासी मदद करेगी या फास्ट बॉलर को मदद करेगी, पूरा अपडेट में यहाँ पर बात करने वाले हैं। तो फटाफट से वीडियो को लाइक ज़रूर कर लेना। तो अब हम बात करते हैं यहाँ पर पिच किस प्रकार की रहने वाली है इस मैच की। तो दोस्तों यहाँ पर अब हम बात कर लेते हैं पिच की कि सीएसके और मुंबई इंडियंस का जो पिच रिपोर्ट रहने वाला है वो किस प्रकार से रहने वाला है। तो यहाँ पर आप मैच भी देख सकते हो रिसेंट के कि कौन सी टीम यहाँ पर विन करके आ रही है, कौन सी टीम यहाँ पर मुकाबला हार के आ रही है। यहाँ पर अगर मैं वेन्यू की बात करूँ तो माँ चिदम्बरम क्रिकेट स्टेडियम चेन्नई में यह मुकाबला खेले जाने वाला है और यहाँ पर जो पिच होती है वो बैटिंग की पिच होती है, स्पिनर्स को अच्छी खासी मदद भी मिलती है लेकिन यहाँ पर पेसर्स को भी अच्छी खासी मदद मिलेगी क्योंकि स्पिनर और पेसर्स की बात करूँ तो यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे मदद करेगी। नीचे यहाँ पर आप देख सकते हो कि पिच रिपोर्ट किस प्रकार की रहने वाली है। तो यहाँ पर टोटल विकेटों के बारे में बात करूँ तो टोटल विकेटें इस पिच पर तिरपन निकल चुकी हैं, जिसमें 26 विकेटें पेसर्स ने निकाली है और 27 विकेटें स्पिनर्स ने निकाली हैं। तो आप एवरेज स्कोर मान सकते हो कि दोनों प्लेयरों, दोनों यहाँ पर स्पिनर्स और मीडियम फास्ट बॉलर दोनों को यहाँ पर मदद करेगी ये पिच और बैटिंग ऑर्डर में अच्छा खासा यहाँ पर परफॉर्मेंस आपको देखने को मिल सकता है। एक सौ छियासठ का यहाँ पर एवरेज स्कोर रहता है, वो भी मैं आपको बताऊँगा कि यहाँ पर जो एवरेज स्कोर रहता है कितना रहने वाला है और यहाँ पर टोटल कितने मुकाबले खेले जा चुके हैं। तो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हो टोटल विकेटें छब्बीस और सत्ताईस। यहाँ पर हेड टू हेड की बात करूँ तो दोनों टीमों के बीच चौदह मुकाबले खेले जा चुके हैं, जिसमें पाँच मुकाबले चेन्नई ने विन किए हैं और आठ मुकाबले मुंबई इंडियंस ने यहां पर विन किए हैं। तो यहां पर आप लगा सकते हो कि थोड़ी सी मुंबई इंडियंस का पलड़ा है वो थोड़ा भारी है और यहां पर मुंबई इंडियंस की टीम अच्छा खासा परफॉर्मेंस कर लेती है।
यहाँ पर अगर वेन्यू की बात करूँ कि इस पिच पर कौन सा प्लेयर अच्छा खासा परफॉर्मेंस करता है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो तीनों जो प्लेयर हैं, एक ही आपको यहाँ पर डेविड कॉनवे टॉप पे है, तो डेविड कॉनवे इस पिच पर अच्छा खासा परफॉर्मेंस करता है, तो आप उसको कैप्टन वॉइस कैप्टनसी में भी ट्राई कर सकते हो। बॉलिंग सेक्शन में तुषार देशपांडे हैं, संदीप है, जोफ्रा आर्चर है, रोहित है और यहाँ पर विष्णु है, तो यहाँ पर ये अच्छा खासा इस पिच पर परफॉर्मेंस कर लेते हैं। तो अब हम बात करते हैं कि इस पिच पर टोटल कितने मुकाबले खेले गए हैं और कौन सी टीम यहाँ पर पहले बैटिंग करती है कि कितने मुकाबले विन किए हैं पहले बैटिंग करती हुई, और जो सेकंड बार बैटिंग करती है उसने कितने मुकाबले विन किए हैं, ताकि जो हमारी ग्रैंड लीग स्मॉल लीग की टीम बनने वाली है वो अच्छे कॉम्बिनेशन के साथ यहाँ पर बन सकती है। तो अब हम यहाँ पर चेक करते हैं कि इस पिच पर टोटल कितने मुकाबले खेले जा चुके हैं। तो दोस्तों अभी तक आपने इंडिया का number one fantasy app real eleven download नहीं किया है तो नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन में इस ऐप का लिंक दे रखा है, क्योंकि इस ऐप पर जो कल का मुकाबला होगा सीएसके और मुंबई के बीच में, उसमें पचास हज़ार रुपये का गिववे फ्री में आपके लिए लेके आ चुका हूं। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में इस ऐप का लिंक दे रखा है, फटाफट से इस ऐप को डाउनलोड ज़रूर करें और आप यहां पर बेहतरीन विनिंग के आपके चांसेस यहां पर बन जाते हैं और यहां पर कॉम्पिटिशन आपको बहुत ही जीरो परसेंट आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर ट्रेंडिंग का जो आज का Topic है बहुत ही यहाँ पर इजी तरीके से यहाँ पर चलते हैं। देखो यहाँ पर क्या क्वेश्चन है कि क्या अर्जुन तेंदुलकर खेलेगा चेन्नई के खिलाफ, आपको यस और नो में जवाब देना है। तो आप यहाँ पर यस पर करते हो तो आपको कुछ इस प्रकार से प्राइज़ मिलेगा, नो पे करते हो तो आपको कुछ इस प्रकार से प्राइज़ मिलेगा। मतलब नो पे आपको छः का रेट है और यस पर चार का रेट है। तो आपको सिंपल यहाँ पर यस नो पे क्लिक करना है और आप इजी तरीके से यहाँ पर अच्छा खासा प्रॉफिट कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं आपके लिए अगला ऑप्शन आपको दिखाता हूँ कि रियल इलेवन पर यहाँ पर लेटेस्ट टीडीएस डिडक्शन आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर रियल इलेवन के देख सकते हो, अदर ऐप को देख सकते हो कि यहाँ पर आपके जो बचत है बहुत ही अच्छी खासी यहाँ पर बचत है। यहाँ पर आप देख सकते हो दो हज़ार पाँच हज़ार जो अदर अदर ऐप के हैं, तो यहाँ पर आप इजी तरीके से अच्छा खासा प्रॉफिट कमा सकते हो। तो फटाफट से इस ऐप को डाउनलोड ज़रूर करें, नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है। अब हम बात करते हैं टोटल मैच। तो यहाँ पर टोटल मैचों की बात करूँ तो एक सौ पच्चीस मुकाबले इस पिच पर खेले जा चुके हैं और जो छियासठ मुकाबले हैं जो पहले बैटिंग करती है उसने विन किए हैं, सत्तावन मुकाबले जो सेकंड बार बैटिंग करती है उसने विन किए हैं, दो मुकाबले यहाँ पर टाई भी हो चुके हैं। फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर एक सौ अट्ठावन का होता है। हाईएस्ट स्कोर यहाँ पर चेन्नई सुपर किंग ने बनाए हैं दो सौ छियालीस रन पाँच विकेट पर, और सबसे लोएस्ट स्कोर है वो है आरसीबी का सत्तर रन, ठीक है। और स्कोरिंग पैटर्न की बात करूँ तो एक सौ पचास से नीचे एक सौ पचास के करीब स्कोर अड़तालीस बार यहाँ पर बन चुका है, और यहाँ पर एक सौ पचास से एक सौ सत्तर के बीच में यहाँ पर चालीस बार यहाँ पर स्कोर बन चुका है, और यहाँ पर एक सौ सत्तर से एक सौ नब्बे के बीच में यहाँ पर उन्नीस बार स्कोर बन चुका है, और एक सौ नब्बे से ऊपर उन्नीस बार स्कोर बन चुका है। तो अब आप यहाँ पर अंदाज़ा लगा सकते हो कि पिच है वो थोड़ी सी बैटिंग को भी मदद करेगी और बॉलिंग को भी मदद करने वाली है। तो स्पिनर्स में यहाँ पर कौन सा प्लेयर परफॉर्मेंस करेगा वो यहाँ पर हम जो हमारी फाइनल टीम क्रिएट करेंगे उसमें यहाँ पर पता करेंगे कि कौन सा प्लेयर यहाँ पर परफॉर्मेंस कर सकता है। तो अब हम यहाँ पर क्रिएट करते हैं हमारी final grand league small league की टीम। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले ऑप्शन आता है विकेट कीपर का, तो यहाँ पर ईशान किशन और डेविड कॉनवे दोनों फॉर्म में है, दोनों अच्छा खासा परफॉर्मेंस कर रहे हैं। रिसेंट में भी ईशान किशन अच्छा खासा परफॉर्मेंस करके आ रहा है और डेविड कॉनवे कंटिन्यू परफॉर्मेंस दे रहा है। तो आपके लिए दोनों प्लेयर यहाँ पर बेस्ट चॉइस है, दोनों को यहाँ पर ट्राई कर सकते हो। और बैटिंग ऑर्डर की बात करूँ तो सूर्य कुमार यादव रहने वाला है और रोहित शर्मा को आप ड्रॉप कर सकते हो, इसकी जगह आप ऋतुराज गायकवाड़ को ट्राई कर सकते हो। लेकिन यहाँ पर मैं इसको भी ड्रॉप करने वाला हूँ। यहाँ पर जो मैं ट्राई करूँगा अजिंक्य रहाणे और शिवम दुबे, दोनों को यहाँ पर बैटिंग ऑर्डर में ट्राई करने वाला हूँ। यहाँ पर एक प्लेयर ऑप्शन और है कि यहाँ पर टीम डेविड को आप ट्राई कर सकते हो, क्योंकि फॉर्म में है प्लेयर और हर मैच में ठीक ठाक परफॉर्मेंस कर रहा है। लेकिन यहाँ पर अगर मैं बात करूँ ऑलराउंडर की तो जडेजा को यहाँ पर ट्राई करने वाला हूँ और कैमरन ग्रीन को, क्योंकि कैमरन ग्रीन का परफॉर्मेंस आप देख सकते हो कंटिन्यू मैचों में अच्छा खासा परफॉर्मेंस है, बॉलिंग से भी और बैटिंग से भी, भी। तो यहाँ पर अगर बॉलिंग आती है तो एक दो विकेट तो ज़रूर लेके जाता है। तो यहाँ पर इस पिच पर अच्छा खासा परफॉर्मेंस कर रहा है जोफ्रा आर्चर, तो इसको ट्राई करने वाला हूँ। नीचे यहाँ पर अगर आप अगला प्लेयर की बात करूँ तो पीयूष चावला भी इस पिच पर अच्छा खासा यहाँ पर परफॉर्मेंस कर रहा है। और अगर अगले प्लेयर की यहाँ पर बात करूँ जो बॉलर रहने वाला है तुषार देशपांडे को ट्राई करने वाला हूँ। तो यहाँ पर तीन प्लेयर यहाँ पर मेरे हो चुके हैं और यहाँ पर आप एक प्लेयर और ट्राई कर सकते हो, या तो बॉलिंग सेक्शन में या आप अगर आप रिस्क नहीं लेना चाहते तो बैटिंग सेक्शन में जाके रोहित शर्मा, ऋतुराज गायकवाड़ और टीम डेविड, तीन ऑप्शन है आपके पास। तीनों में से आप कोई भी प्लेयर यहाँ पर ट्राई कर सकते हो जो आपको लगे कि ये फॉर्म में है। तो यहाँ पर जो मैं ट्राई करूँगा टीम डेविड को यहाँ पर ड्रॉप करके और यहाँ पर ऋतुराज गायकवाड़ के साथ जाने वाला हूँ। तो यहाँ पर ऑप्शन यहाँ पर टीम डेविड का भी अच्छा है, तो इसको ट्राई कर लेते हैं अभी के लिए। तो यहाँ पर कैप्टन की बात करूँ तो कैप्टन मेरा डेविड कॉनवे रहेगा इस पिच पर। वो इस कैप्टन की बात करूँ, वो इस कैप्टनसी के लिए मैं कैमरन ग्रीन के साथ जाऊँगा। तो यहाँ पर आप कैप्टन वो इस कैप्टनसी रिवर्स भी कर सकते हो, आपके लिए बेस्ट ऑप्शन बनने वाला है। तो ये मेरी फाइनल टीम रहने वाली है। अगर यहाँ पर सीएसके की टीम पहले बैटिंग करेगी तो यहाँ पर मेरी सेम टीम रहेगी, अगर सीएसके की टीम बाद में बैटिंग करेगी और यहाँ पर मुंबई इंडियंस की टीम पहले बॉलिंग करेगी तो यहाँ पर टीम अलग है, और सीएसके की टीम पहले बॉलिंग करेगी तो यहाँ पर टीम थोड़ी बॉलिंग सेक्शन चेंजमेंट करेंगे। तो फाइनल टीम मेरी ये रहने वाली है। बाकी अपडेट आपको telegram channel पे मिल जाएगी, फटाफट से ज्वाइन जरूर करें, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके रखें ताकि कंटिन्यू अपडेट आपको इस चैनल से प्रोवाइड होती रहे। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।